नमस्कार आप देखरें सिटी पोस्ट लाइव और मैं हूँ आपके साथ हर्शिता प्रताब सिंग्ग नाम भी फाइनल कर लिया है आपको बता दे जेदियू ने अपनी सबी 16 सीटों के लिए उमीदवार फाइनल कर दिया है एंडिय में सीट शेरिंग के तहट जेदियू के खाता में जो 16 सीटे आई है पार्ठी ने अपने प्रत्याशियों के नाम तै कर दिये हैं केवल तीन लो विधायक रमेश सिंग कुश्वाहा की पतनी हैं सीतामडी से सुनील कुमार पिंटू की जगा दिवेश चंद्र ठाकुर जदियू के उम्मीदवार होंगे किशन गंज से जदियू ने इस बार मुझाहिद आलम को अपनी पार्टी से टिकट देने का फैसला किया है सीच शेरिंग के तहर जदियू के खाते में आई शिभर सीट से जदियू की टिकट पर लवली आनन चुनाओ मैदान में होंगी तो आपको बता दे कि जो तमाम सोलस सीटे जदियू के पाले में आई थी उस पर अपने उमीदवार फाइनल कर चुकी है जदियू आपको एक बार फिर बता दे दोहजार चुबीस का लोगसबा चुनाओ अब बेहत नजदिक है अगले महिने चुनाओ शुरू हो जाएंगे चुनाओ आयोग द्वारा जो तारीक है कितने फेज में ये लोगसबा चुनाओ होने वाला है सब कुछ फाइनल कर दिया गया है बस फाइनल करना ये रह गया है तमाम पार्टियों को कि उनके किस सीट से कौन से उमीदवार चुनाओ लड़ेंगे एक और बात भी हार इंडिये की करें तो वहाँ अभी जो सीट शेरिंग का पेच है वो फसा हुआ है ये संबव है कि आज या फिर कल तक जो सीट शेरिंग का फॉर्मूला होना है वो तैह हो जाए हाला कि दूसरी और राज़त सुप्रीम प्रसाद यादव ने अपने तमाम सीटों पर जो उनके उमीदवार होंगे उन्हें सिंबर बाटना शुरू कर दिया है जिसे ये भी खबर है कि कॉंग्रेस आला कमान इस बात से कहीं ना कहीं नाराज है हाला कि कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश प्रसाद सिंह का कहना है कि या तो आज या फिर कल तक जो सीट शेरिंग का फॉर्मूला होना है वो तैयार कर लिया जाएगा, लेकि न दूसरी और भीहार एंड़िये में सीट शेरिंग का फॉर्मूला तया है तमाम उमीदवारों का नाम फाइनल किया जा रहा है और जेदियू ने अपने सबी 16 सीटों पर अपने उमीदवार चुन लिए है अपने उमीदवारों के नाम फाइनल कर लिए है किस सीट से कौन से उमीदवार को खड़ा करने जा रही है जेदियू यह हमने आपको बताया इ देखते रहे हैं सिटी पोस्ट लाइब इस वीडियो को लाइक करें शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद